वीडियो को लाइक करते ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। स्मार्टफोन खरीदने के लिए व्यू प्रोडक्ट्स क्लिक कीजिए। nokia nokia के नाम सुनते ही हम लोगों को सबसे पहले दिमाग में ख्याल आएगा कि कीपैड वाली फ्यूचर स्मार्टफोन। शायद इस स्मार्टफोन से हम लोगों के बचपन की काफ़ी सारे यादें जुड़ी हुई है। आप में से कितने सारे लोग nokia की कीपैड वाले स्मार्टफोन अभी भी यूज़ करना पसंद करते हो या फिर करते थे, चैट सेक्शन में बिल्कुल फ्रीली बता सकती हो। खैर, nokia का एक ऐसा नाम भारत के अंदर रोशन था जिसको मिटाना शायद दूसरे कंपनीज को नामुमकिन था। पर वो कहते हैं ना, वक्त के साथ जैसे जैसे लोगों की रुचि बढ़ती जाती है वैसे वैसे नए नए इनोवेशंस के साथ नए नए टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करना, वो भी सही प्राइस के ऊपर, nokia शायद इस मामले के अंदर फेल हो गया था। पर उसी मौके को तलाशते हुए Xiaomi और Redmi, Realme जैसे ब्रांड्स सही प्राइस के ऊपर नए नए फीचर्स लाते चले गए, nokia के नाम मिटता गया। खैर, कंपटीशन को साइड में करते हुए nokia एक नया स्मार्टफोन के ऊपर काम कर रहा है जो कीपैड वाली स्मार्टफोन ही होगा, पर इस बार 4G वाला नहीं 5G वाला कीपैड स्मार्टफोन। उसका नाम कहा जा रहा है nokia X200, पर अभी तक इसका नाम कोई ऑफिशियल लीक्स या रूमर्स के हिसाब से कंफर्म नहीं है। पर इस दुनिया पर आप लोग पूछोगे कि भाई ये स्मार्टफोन के अंदर असल में है क्या जो दूसरे कीपैड वाले स्मार्टफोन से अलग है? वही दोस्तों ये स्मार्टफोन की सबसे खास बात है, यानी कि ये स्मार्टफोन के अंदर टोटल दो कैमरा दी जाएगी। प्राइमरी कैमरा सेंसर होगा 50 मेगापिक्सल्स का और एक कैमरा सेंसर होगा 8 मेगापिक्सल्स का, यानी कि कैमरा क्वालिटी एक फ्यूचर स्मार्टफोन के अंदर एक नेक्स्ट लेवल दी जाने की कोशिश ये स्मार्टफोन के अंदर की गई है। और साथ में सेल्फी कैमरा में 18 मेगापिक्सल्स की सेल्फी स्नैपर दी जा सकती है। खैर, आप लोग सुनकर हैरान हो जाओगे कि इसके अंदर AMOLED डिस्प्ले दिया जा रहा है और आप जबरदस्त अच्छी खासी गेमिंग भी स्मार्टफोन के अंदर कर सकते हो। यहाँ पर गुड पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा गया तो ये स्मार्टफोन के अंदर एंड्रॉइड ओएस चलने वाला है जिसका नाम अभी तक कुछ कंफर्म नहीं है। आपको क्या लगता है कीपैड वाले स्मार्टफोन फिर से मार्केट के अंदर ट्रेंड करना है या फिर नहीं? बिल्कुल फ्रीली कमेंट कर दीजिए। बात करेंगे ये स्मार्टफोन की वेरिएंट की ओर। ये स्मार्टफोन के अंदर मेनली तीन वेरिएंट आपको देखने के लिए मिल सकता है। एक होगा टू जीबी रैम और एक होगा four GB RAM. Two GB RAM के ऊपर sixteen GB internal storage, four GB RAM के ऊपर thirty two GB internal storage और एक वेरिएंट होगा sixteen GB internal storage four GB RAM के साथ। हम लोगों को इतना तो पता है कि ये स्मार्टफोन एक नंबर की धांसू परफॉर्मेंस दे सकती है, पर ये स्मार्टफोन के अंदर आज क्यों ये लॉन्च किया जा रहा है पर इसके बारे में कोई ऑफिशियल कोई रीजन तो अभी तक पता नहीं है। क्या ट्रेंड हो सकता है या फिर नहीं, देखेंगे दोस्तों। काफी सारे बिजनेसमैन से जो फ्यूचर वाले स्मार्टफोन यूज करना चाहते हैं ड्यूटी प्राइवेसी कंसर्न। इस स्मार्टफोन के अंदर 3000 mAh की बैटरी परफॉर्मेंस दी जा सकती है। यानी कि ये बड़ा स्मार्टफोन देखने में हो सकता है पर उतना भी बड़ा नहीं होगा जितना आप लोग सोच रहे हो। यहाँ पर सबसे अच्छी बात अल्ट्रा वोल्ट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट और वो भी यूएसबी टाइप सी पोर्ट के साथ दी जा सकती है। यहाँ पर जो भी सेंसर होनी चाहिए छोटी मोटी ये स्मार्टफोन के अंदर दी जाएगी, पर प्राइस के बारे में कोई लीक्स और रूमर्स अभी तक फिलहाल के लिए बाहर निकल कर नहीं आया है। तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया तो जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स से दिखाने के लिए शेयर कर दीजिए। मैं मिलता हूं आपको और एक वीडियो के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत ही धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।